हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर यह सामने आ रही है कि भारत सरकार द्वारा अब ayush टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए स्पेशल ayush visa जो है वो इशू किया जाएगा। ayush क्या होता है? भारत के अंदर जो traditional medicine system है उन्हें ayush कहा जाता है, जिसमें आयुर्वेद, यूनानी, योगा, सिद्ध, नेचुरोपैथी, होम्योपैथी ये सब इंक्लूडेड है। सवाल उठता है ये traditional medicine system क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन की माने तो ऐसा कहा जाता है कि पूरे विश्व का एक बड़ा इतिहास रहा है। इस बड़े से इतिहास के अंदर अलग-अलग इलाकों में, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग प्रकार की सभ्यताएं पनपी है। इन सभ्यताओं के पास में आज जैसी टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो ऐसी कंडीशन में इन्होंने अपने आप को हेल्दी रखने के लिए कुछ सिस्टम बनाए और वही सिस्टम जनरेशन बाय जनरेशन हमारे पास आए, जो किताबों के फॉर्म में, मतलब कई सारे medicinal system ट्रेडिशनल ऐसे हैं जो किताब के रूप में, जैसे आयुर्वेद की आपको कई सारी ऐतिहासिक किताबें देखने को मिल जाएगी। वहीं कई सारी चीजें ऐसी हैं, कई सारा ज्ञान ऐसा है जो जनरेशन बाय जनरेशन आता है। जैसे कि आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा भारत के अंदर लगभग 75% घर ऐसे हैं जिसमें कहीं ना कहीं आयुर्वेदिक चीजों का प्रयोग होता है। जैसे अधिकतर घरों के अंदर ये चीज जरूर होती है कि जैसे आपको कहीं पे चोट लग गई ना तो वहां पर हल्दी लगाई जाती है। ये क्या है? ये अपने आप में एक आयुर्वेद का प्रयोग है, ये अपने आप में एक ट्रेडिशनल सिस्टम का प्रयोग है जो सालों से चला आ रहा है, जनरेशन बाय जनरेशन। इसकी कोई आपको अलग से पढ़ाई नहीं कराई गई। आपकी मम्मी ने आपकी नानी को देखा और अब आपने अपनी मम्मी को देखा, तो अब आप भी आने वाली जनरेशन को इस चीज को सिखा दोगे। तो यही चीज जो है वो traditional medicine system के रूप में है और भारत के पास में इसका बहुत पोटेंशियल है, भारत में इस चीज की डिमांड है और भारत इस चीज को प्रमोट करता है। इस कारण से भारत इस traditional medicine system के लिए वर्ल्ड लीडर के रूप में उभर के आ रहा है। इसी कारण से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने global centre for traditional medicine Bharat के अंदर खोला, जिसके अंदर फंडिंग जो है वो दी गई थी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। और ये सेंटर जो खुला है ये जामनगर के अंदर खुला है। इस सेंटर को खोलने के पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है कि देखो यार, मैंने कहा traditional medicine system ये कोई एक जगह का नहीं, अलग-अलग सिविलाइजेशन का। जैसे चाइना के पास में अपना अलग ज्ञान है, इजिप्ट के पास में अपना अलग है, अफ्रीका का अपना अलग है, भारत का अपना अलग है। तो क्यों ना हम लोग इन्हें अलग-अलग पढ़ने की बजाय एक साथ में एक डाटाबेस क्रिएट करें और एक ज्ञान के रूप में प्रयोग करें। इस कारण से एक प्रिसाइज नॉलेज क्रिएट करने के लिए, इसके ऊपर रिसर्च करने के लिए, क्योंकि ये traditional medicine system सालों से आ तो रहे हैं पर इनके ऊपर रिसर्च भी तो करनी पड़ेगी। वहीं कई सारे लोग जो है वो इस traditional medicine system के ऊपर डाउट उठाते हैं क्योंकि वो भरोसा नहीं हो पाता है ना, क्योंकि यहाँ पर सर्टिफिकेशन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसा स्टैंडर्ड निर्धारित नहीं है। तो हम उस स्टैंडर्ड को, उस सर्टिफिकेशन को निर्धारित करने के लिए ये सेंटर बना रहे हैं। साथ में एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां पर इस सिस्टम के जो ज्ञानी है, जो एक्सपर्ट है, वो आपस में आए, बातचीत करे, ज्ञान को एक्सचेंज करे, रिसर्च हो। इसलिए ये सेंटर जो है वो खोला जा रहा है। और आप एक बात समझना कि ये traditional medicine system बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है। आप खुद सोचो कि आप जो आज की टेक्नोलॉजी की सिस्टम है, जो आज की दवाइयां हैं, वो कब खाते हो? क्या वो बीमार होने के बाद खाते हो या पहले ही खा लेते हो? स्वाभाविक सी बात है, बीमार होने के बाद, मतलब वो दवाइयां आपको क्योर करने के काम आती है। पर जब मैं traditional medicine system की बात करता हूं, योगा, आयुर्वेद, ये सारी चीजें जो है वो आप उसके पहले भी खा लेते हो। जैसे कोविड नहीं हुआ था उस दौरान में भी सब लोग गिलोय खा रहे थे। ये क्या है? ये जो आयुर्वेद है, ये जो traditional medicine system है, ये आपकी बीमारी को प्रिवेंट करने के काम आता है, ये आपकी इम्यूनिटी को डेवलप करने के काम आता है। And as we all know, prevention is always better than cure. इसीलिए traditional medicine system बहुत बेहतर है। और जब भारत के अंदर ये सेंटर खोला गया तो उसके बाद में भारत को एक विश्व गुरु के रूप में देखा गया। और जब भारत को विश्व गुरु के रूप में देखा गया तो भारत ने भी कई सारे अनाउंसमेंट किए, जिसके अंदर भारत ने Ayush visa का अनाउंसमेंट भी किया। इन सारी चीजों को समझेंगे, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा लाइव ली जाती है, आप यहाँ पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। और अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है तो इट्स अ हाई टाइम, आप लोग बिल्कुल Subscription ले सकते हो और कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा पर्सनली वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। अब बात करते हैं कि ये Ayush visa क्या है। तो एक बात समझना कि जब मैं ayush की बात कर रहा हूं तो ये ayush या traditional medicine system, ये कोई एक medicinal system नहीं है। आज के समय में ये एक अर्थव्यवस्था है, एक इकोनॉमी है। कई सारे लोग केरला के अंदर अगर आप देखोगे ना तो थेरेपी कराने आते हैं, आयुर्वेदिक थेरेपी कराने आते हैं। वहां पर रिसर्च होती है इस चीज के लिए, वहां पर एक इकोनॉमी चल रही है जो ayush की है, और पूरे विश्व के अंदर इस तरीके की चीजें को देखने को मिल रही है। ऐसी कंडीशन में विश्व के अंदर जो ट्रेडिशनल सिस्टम कभी थ्री बिलियन डॉलर का मार्केट हुआ करता था, वो आज अट्ठारह बिलियन डॉलर का है और ये बहुत तेजी से आगे भी ग्रो करेगा। ऐसी कंडीशन में ये जो इकोनॉमी है उसका पोटेंशियल भारत के अंदर बहुत है, और जब भारत के अंदर इसका पोटेंशियल बहुत है तो कई सारे लोग भारत के अंदर आते हैं पूरे विश्व भर से इस आयुर्वेद को सीखने या फिर थेरेपी कराने या फिर रिलैक्सेशन करने, और इसी कारण से भारत के अंदर जो ये टूरिस्ट लोग आते हैं उनको प्रमोट करने के लिए भारत द्वारा Ayush visa जो है वो लॉन्च किया गया, इशू करने की बात की गई है। इससे क्या होगा? इससे पहली तरफ तो पूरे ग्लोबल के अंदर पूरे वैश्विक रूप से एक पुश होगा, एक ग्लोबल पुश आएगा इस सिस्टम के लिए, इस ट्रेडिशनल सिस्टम के लिए। वहीं इसकी वजह से ayush टूरिज्म जो है वो भारत के अंदर इजी हो जाएगा। इतना ही नहीं, भारत के पास में मैंने कहा पोटेंशियल बहुत है। क्यों है पोटेंशियल? क्योंकि आप समझो ना कि आयुर्वेद की जब मैं बात कर रहा हूं तो आयुर्वेद क्या है? आयुर्वेद के अंदर आप किन चीजों का प्रयोग करते हो? आप जड़ी बूटियों का, आप हर्बल चीजों का प्रयोग करते हो, जो कहां से आई है? प्राकृतिक रूप से, जो पेड़ों से आई है। और भारत के अंदर एक बहुत डाइवर्सिफाइड वेजिटेशन है जहां पर ये हर्बल जो है वो मिलते हैं, जहां पर आपको एरोमेटिक प्लांट्स देखने को मिलेंगे। आप आंवला देखो, आप गिलोय देखो, ये सब भारत के अंदर देखने को मिलेंगे। और भारत के अंदर इस चीज के ऊपर रिसर्च भी हो रही है जब से ayush मंत्रालय बना 2014 के अंदर, ayush मिशन जब से चालू हुआ 2014 के अंदर, तो और रिसर्च चालू हो गई, जिसके कारण से ayush मंत्रालय द्वारा 8000 हर्बल रेमेडी जो है वो बताई गई है, उसे मॉडिफाई जो है वो किया गया।
तो एक तरफ तो भारत के पास में सप्लाई है, दूसरी तरफ भारत इसके ऊपर रिसर्च कर रहा है, तीसरी तरफ भारत के पास में इस चीज का ज्ञान भी है। आप आयुर्वेद देख लो, भारत के अंदर लोग ज्ञानी है, सिद्ध, यूनानी medicine, tribal medicinal system, tribes के पास में कई सारा छिपा हुआ medicinal system है, एक छिपा हुआ नॉलेज है। तो उन सारी चीजों का जो भंडार है वो भारत के पास में, इस कारण से भारत के पास में इस चीज का पोटेंशियल भी है। जब भारत के पास में इस चीज का पोटेंशियल है तो भारत इसके ऊपर और रिसर्च कर सकता है और यहाँ पर और एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकता है। जैसे कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट अभी ayush के बहुत कम है, तो एजुकेशन इंस्टीट्यूट खुलवा सकेंगे, हॉस्पिटल खुलेंगे। इतना ही नहीं, कई सारे कमर्शियल मैन्युफैक्चरर्स होंगे जो इन traditional medicine system को बनाएंगे, अलग-अलग दवाइयां बनाएंगे, उपटन बनाएंगे। तो उसके लिए क्या होगा, अलग-अलग मैन्युफैक्चरर्स जो है वो प्रमोट होंगे। जैसे आज पतंजलि दिख रहा है, वैसे ही और भी कई सारी और कमर्शियल इंडस्ट्रीज जो है वो हम लोगों को देखने को मिल जाएगी। इसकी वजह से रेगुलेटरी एंड गवर्निंग बॉडीज भी हमको बतानी, बनानी पड़ेगी, रिसर्च इंस्टीट्यूट हम लोगों को बनाने पड़ेंगे, जिसके कारण से क्या होगा, ये इकोनॉमी प्रमोट होगी। और आप अभी ये बात समझ पा रहे हो कि जब इतनी सारी चीजें हैं तो ये एक अपने आप में एक अर्थव्यवस्था है, और जब इसको प्रमोट करना है तो भारत सरकार इसको प्रमोट करने के लिए बहुत प्रयास कर रही है। इवन केवल Ayush visa ही नहीं है, और भी बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की गई है और एक कोशिश की गई है कि भारत के इन ट्रेडिशनल मेडिसिन चीजों को, इन दवाइयों को एक ब्रांड के रूप में बेचा जाए पूरे विश्व के अंदर, जिसके अंदर एक चीज तो ये की गई है कि Ayush Mark की बात की गई है, मतलब एक अलग से थप्पा लगेगा जो बताएगा कि ये जो सिस्टम है, ये जो दवाई है, ये जो आप ले रहे हो, ये भारत में बनी हुई है, और ये बताया जाएगा कि भारत के अंदर बनी हुई दवाई बहुत बेहतर है। Heal in India जैसी चीजों को प्रमोट किया जाएगा पूरे विश्व के अंदर, ताकि लोग जो है वो भारत के अंदर आए और इन चीजों को यूज करें, थेरेपीज वगैरह कराएं। और सीधी सी बात है, आप केरला की बात कर रहे हो, आज केरला के अंदर आयुर्वेद जो है वो प्रमोट हो रहा है क्योंकि उसके लिए रिसर्च हो रही है वहां पर, क्योंकि वहां पर आयुर्वेद की थेरेपीज हो रही है। पर वो पोटेंशियल केवल केरला के पास में नहीं है, आज वो पूरे भारत के हर एक राज्य के पास में है, बस राज्यों को वहां पर काम करने की जरूरत है। इतना ही नहीं, यहाँ पर क्या है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म क्रिएट करने की भी बात की गई है। क्यों की गई है, समझना कि ये क्या है, ये जड़ी बूटियां हैं जो क्या होती है कई बार किसानों द्वारा भी उगाई जाती है। आंवला किसानों द्वारा उगाया जाता है कई बार। अब जब किसानों द्वारा उगाया जा रहा है तो किसान उसके ऊपर रिसर्च नहीं कर रहा, किसान उसकी दवाई नहीं बना रहा, किसान को उसको बेचना है। अब उसकी डिमांड जो है वो किसी और राज्य में, there should be infrastructure, there should be a connection, और उस कनेक्शन के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा जहां पर किसानों को मैन्युफैक्चरर से जोड़ा जाएगा इन दवाइयों के लिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। आप लोगों को गवर्नमेंट के ये स्टेप कैसे लगे कमेंट करके बिल्कुल से बताना। इसके अलावा अगर आप लोगों को Unacademy पे Subscription लेना है तो आप कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आपको मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। मैं आपको बताऊंगा क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है। और Unacademy की दुनिया में दोस्तों मैं एस आर सी टेन नाम से जाना जाता हूँ, तो आप लोग जब इस कोड का प्रयोग करते हो तो दिल मेरा भी धड़कता है।
इतना ही नहीं दोस्तों, आप लोगों के लिए एक प्रीलिम्स Mock Test ऑफलाइन जो है वो क्रिएट किया जा रहा है Unacademy द्वारा, ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। आप बिल्कुल से इसके अंदर आ सकते हो, जो कि दिल्ली के अंदर राजीव नगर और मुखर्जी नगर के अंदर होगा 24 तारीख को। इसके अलावा ऑनलाइन भी बुकलेट जो है वो Unacademy द्वारा लॉन्च की जा रही है। इसके अलावा Unacademy का एक टेस्ट सीरीज भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है, आप लोग इस टेस्ट सीरीज के अंदर भी इनरोल कर सकते हो। प्रीलिम्स का समय है, बहुत जल्दी एग्जाम आने वाली है, डेढ़ महीने में आप लोगों की एग्जाम है, तो अभी जितनी कोशिश हो उतने ज्यादा क्वेश्चन लगाओ, उतनी ज्यादा टेस्ट सीरीज करो।